Hello friends, welcome to Root powered by Crazy GK Trick. तो फ्रेंड्स देखिए, लास्ट वीडियो में लास्ट टॉपिक में हमने पंचायती राज व्यवस्था के थ्योरी सेक्शन को डिस्कस किया था। जितने भी फैक्ट एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और एग्जाम रिलीवेंट फैक्ट हैं, उन सभी को हमने बहुत ही डिटेल में समझा था। आज के इस सेशन में हम उसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड जितने भी MCQs एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उन सभी MCQs को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। बिना देर किए शुरू करते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आइए क्वेश्चन पर आ जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने लास्ट वीडियो में थ्योरी सेक्शन को ध्यान से सुना होगा तो इजीली आपके हर क्वेश्चन यहां पर बन जाएंगे और आप बहुत ही इजीली डील कर पाओगे। आइए सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के संविधान में पंचायतों तथा नगर पालिकाओं से संबंधित 73 व 74वें संवैधानिक संशोधन के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो देखिए, ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, नॉर्मली जनरल अवेयरनेस से रिलेट करता है क्वेश्चन, क्योंकि देखिए आपको ये तो पता चल जाता है कि 73वां जो संविधान संशोधन है वो 1992 में किया गया था। यह पहला फैक्ट जो कि हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था। 1992 में 73वां अमेंडमेंट एक्ट पंचायती राज व्यवस्था की बात करता है, और इसी साल में 74वां अमेंडमेंट एक्ट भी लाया गया था 1992 में, जो कि नगर पालिकाओं से संबंधित है। ये इलेवेंथ शेड्यूल जोड़ा गया है कॉन्स्टिट्यूशन में और ये ट्वेल्थ शेड्यूल जोड़ा गया है indian constitution में। अब देखिए टाइम पीरियड कौन सा है 1992 का, तो अब हमको ये पता होना चाहिए कि इस वक्त भारत के प्रधानमंत्री कौन थे। इसीलिए मैंने आपको बोला है कि जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन है, जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए कि 1992 में भारत के प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव थे। पीवी नरसिम्हा राव 1991 से लेकर 1996 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। किस पार्टी से रिलेट करते हैं? तो ये कांग्रेस पार्टी के प्रधानमंत्री थे। किसके थे? कांग्रेस के, पीवी नरसिम्हा राव। इन्हीं के समय में 73 अमेंडमेंट एक्ट और 74 अमेंडमेंट एक्ट 1992 में पारित किया गया था, जो कि स्थानीय स्वशासन की बात करता है, मतलब डिसेंट्रलाइजेशन की बात करता है। कौन थे प्रधानमंत्री? पीवी नरसिम्हा राव। तो आंसर हो जाएगा आंसर सी, इजीली पता चल जाएगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेकेंड क्वेश्चन क्या पूछा गया है। तो देखिए, पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनरावलोकन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन राज्य वित्त आयोग का गठन करता है? तो देखिए, राज्य वित्त आयोग की अगर हम बात करते हैं, जो स्टेट का फाइनेंस कमीशन है, इसकी अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स, तो indian constitution के आर्टिकल 243 आई।
है ना। 243 आई में हमको राज्य वित्त आयोग के गठन का प्रावधान देखने को मिलता है। वहीं अगर हम राष्ट्रीय वित्त आयोग की बात करते हैं तो indian constitution के आर्टिकल 280 में राष्ट्रीय वित्त आयोग से संबंधित प्रावधान देखने को मिलता है। हम यहां पर राज्य वित्त आयोग की बात करेंगे तो यह प्रावधान है 243 आई में। राज्य वित्त आयोग हर पांच साल में जो पंचायत है और राज्य के मध्य में करों के बंटवारे से संबंधित है, है ना। पंचायतों को और राज्य का जो आप राज्य की सरकार है और जो पंचायत है उसके मध्य में करों का बंटवारा कैसे किया जाए, कर्तव्यों का बंटवारा कैसे किया जाए, इस पर अपनी सिफारिशें देने का कार्य करता है राज्य वित्त आयोग। राज्य के कंसोलिडेटेड फंड से पंचायतों को कितना अनुदान दिया जाना चाहिए यह भी राज्य वित्त आयोग के द्वारा ही बताया जाता है। मतलब केवल सिफारिशें देता है अपनी। इसका गठन संबंधित राज्य का राज्यपाल करता है, ठीक है। संबंधित राज्य का राज्यपाल राज्य वित्त आयोग का गठन करता है। इसीलिए ये अपनी जब सिफारिशें देता है ना तो अपनी रिपोर्ट भी राज्यपाल को ही सौंपता है और राज्यपाल बाद में उसको राज्य विधानमंडल में रखवाते हैं। तो राज्य वित्त आयोग का गठन हर पांच साल में संबंधित राज्य के राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। आंसर हो जाएगा आंसर बी। और यहां पर याद रखिएगा कि अपनी रिपोर्ट भी किसको सौंपते हैं, तो राज्य के राज्यपाल को ही सौंपेंगे, क्योंकि इनका इन, इस संस्था का गठन राज्य के राज्यपाल के द्वारा किया गया। इजीली पता चल जाता है आंसर बी। इजी क्वेश्चन थे, थोड़ा सा मतलब माइंड को दौड़ाने वाले क्वेश्चन थे हालांकि ये, है ना, क्योंकि स्टेट से संबंधित है तो कॉन्स्टिट्यूशन में स्टेट से भी हमको स्टेट की एग्जाम में क्वेश्चन ज्यादा देखने को मिलते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक अपडेट दे देता हूं आप सभी को। देखिए Crazy Gk Trick के Root एप्लीकेशन पर आप सभी के लिए SSC का एक टारगेटेड लाइव बैच चल रहा है। अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि SSC CGL की भी वैकेंसी आ गई है, तो आपके लिए ये course काफी बेनिफिट करने वाला है। इसके अगर आपको ज्वाइन करना है, आप इसमें इनरोल होना चाहते हैं, तो आपको करना क्या है, प्ले स्टोर से Root एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लीजिए। वहां पर आपके लिए फैसिलिटी दी गई है, आप SSC की लाइव course में इनरोल हो सकते हैं। और अगर आप इंडिविजुअली मुझसे पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं तो भी Root एप्लीकेशन में आपको ये फैसिलिटी दी गई है। तो प्ले स्टोर से जाकर Root एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। वहां पर आप कूपन कोड का भी यूज कर सकते हैं, PSSCJ का। वहां पर आपको इस कूपन कोड से फाइव हंड्रेड रुपीज का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। I hope update अच्छा लगा होगा, इंपॉर्टेंट था इसलिए आपको दे दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से कौन एक पंचायतों से संबंधित नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए और हमको यहां पर बताना है कि कौन पंचायतों से रिलेट नहीं करता। ऑप्शन देखना पड़ेगा। राज्य निर्वाचन आयोग पंचायतों का चुनाव संपादित करेगा, मतलब पंचायतों के चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग करवाता है, ये बिल्कुल सही है, है ना।
पंचायतों से रिलेट करके ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। सेकंड देखते हैं, 74वां संविधान संशोधन अधिनियम, तो ये यहां पर गलत है क्योंकि 74वां संविधान संशोधन जो कि 1992 में हुआ था फ्रेंड्स, ये नगर पालिकाओं की बात करता है, नगरीय स्थानीय स्वशासन की बात करता है, न कि पंचायतों की बात करता है। तो आंसर हो जाएगा आंसर बी। चौहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायतों से संबंधित नहीं है, ये नगरीय निकायों से संबंधित है। इसके अलावा और दो ऑप्शन भी देख लेते हैं। सभी पंचायतों का कार्यकाल 5 वर्ष निर्धारित होगा, बिल्कुल सही है, पंचायतों का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है। एक पंचायत के भंग होने के 6 माह के अंदर नया चुनाव करवाया जाएगा, तो यह भी बिल्कुल सही है। अगर पंचायत भंग हो जाती है तो राज्य निर्वाचन आयोग 6 माह के अंदर पंचायतों के चुनाव करवा लेगा। तो कौन सा रिलीवेंट नहीं है पंचायतों से? 74 अमेंडमेंट एक्ट 1992। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, देख लेते हैं। त्रिस्तरीय पंचायती राज तंत्र में शामिल है, इनमें से कौन त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था में शामिल है? मतलब 73 अमेंडमेंट एक्ट के तहत लागू किया गया है। तो देखिए 73 अमेंडमेंट एक्ट जो कि 1992 में लाया गया था और पंचायतों को 11वीं अनुसूची में जोड़ा गया था, भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज की व्यवस्था करता है। इसमें विलेज मतलब गांव लेवल पर Gram Panchayat की बात की गई है। तो सबसे पहला तो हमको मिल जाता है Gram Panchayat गांव लेवल पर, फिर ब्लॉक लेवल पर ब्लॉक समिति या Panchayat Samiti के नाम से संस्था गठित की जाती है, तो ब्लॉक अथवा Panchayat Samiti. और थर्ड हमको देखने को मिलता है डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जिला परिषद। तो आप यहां पर देखिए डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जिला परिषद का गठन किया जा सकता है, ये पद सोपान। गांव स्तर पर, नीचे के स्तर पर Gram Panchayat, मिडवल स्तर पर ब्लॉक या Panchayat Samiti और जिलों में जिला परिषद का गठन किया जा सकता है। तो ये भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज है जो कि भारतीय संविधान में देखने को मिलता है। Answer C. ओके, बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर त्रिस्तरीय पंचायती राज को भारतीय संविधान में आगे चलकर अपनाया गया। चलिए आगे देखते हैं। भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? तो फर्स्ट क्वेश्चन में ही हमने इसकी बात की। पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया है 73वें संविधान संशोधन के तहत। इजी क्वेश्चन है, अगर आपने थ्योरी को ध्यान से समझा था तो एक एक फैक्ट मैंने आपको वहां पर भी बताया था। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो प्रीवियस वीडियो जाके आप एक बार देख लीजिएगा, तो आपके पंचायत से रिलेटेड जितने भी डाउट्स है, जितने भी फैक्ट है, सब क्लियर हो जाएंगे। कब आया था? 1992, 73वां संविधान संशोधन।
इसके तहत भारतीय संविधान के भाग 9 में आर्टिकल 243 में ए से लेकर ओ तक 16 आर्टिकल्स जोड़े गए थे। कितने? 16, जो कि पंचायतों से रिलेट करते। और इसके अलावा indian constitution में 11वीं अनुसूची को भी जोड़ा गया था। 11वीं अनुसूची पंचायती राज से संबंधित है, जो 73वें संविधान संशोधन अधिनियम 1992 के द्वारा जोड़ी गई थी। 11वीं अनुसूची में कभी अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाता है कि पंचायतों को कितने विषय पर पावर दी गई है, तो पंचायतों से संबंधित 29 विषय हैं। यहां पर इसे भी याद रखिएगा, 29 विषय ऐसे हैं जिन पर अधिकार दिया गया है पंचायतों को। तो अमेंडमेंट मिल जाता है हमको इजीली, 73 अमेंडमेंट एक्ट 1992 पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, भारत में सही मायने में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे माना जाता है? तो भारत में अगर हम ऐतिहासिक पृष्ठभूमि देखते हैं भारत की, इतिहास में अगर आपने कभी गवर्नर जनरल और वायसराय पढ़े होंगे तो आपको एक वायसराय के बारे में भारत में पता चलता है जिनका नाम था लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन ने 1882 में स्थानीय स्वशासन से संबंधित एक प्रस्ताव पास किया था और इसे ही स्थानीय स्वशासन के क्षेत्र में या स्थानीय संस्थाओं के लिए मैग्ना कार्टा माना जाता है, पहला अधिकार पत्र माना जाता है। इसीलिए लॉर्ड रिपन को भारत में पंचायती राज व्यवस्था या स्थानीय स्वशासन का जनक माना जाता है। लॉर्ड रिपन 1882 में ये स्थानीय स्वशासन के लिए, स्थानीय स्वशासन लागू करने के लिए एक प्रस्ताव लेकर आए थे और यही सबसे पहला घोषणा पत्र है स्थानीय स्वशासन के लिए। कौन है भारत में स्थानीय स्वशासन, स्थानीय स्वशासन के जनक? Lord Ripon. ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते। पंचायती राज प्रणाली में Gram Panchayat का गठन होता है। तो अभी हमने बात की थी, चार ऑप्शन दिए गए, Gram Panchayat का गठन पूछा गया कि स्थानीय या पंचायती राज प्रणाली में Gram Panchayat का गठन किस लेवल पर किया जाता है। तो very simple, at village level, मतलब ग्राम स्तर पर Gram Panchayat का गठन किया जाता है, है ना। तो आंसर हो जाएगा आंसर ए, इजी। नेक्स्ट देखिए, यदि पंचायत भंग होती है तो किस अवधि के अंदर निर्वाचन होंगे? पंचायत अगर भंग हो जाती है तो किस टाइम पीरियड के अंदर पंचायत का चुनाव हो जाना चाहिए? एक माह, तीन माह, छह माह या एक वर्ष? तो थ्योरी में भी हमने डिस्कस किया था और अभी प्रीवियस क्वेश्चन में भी ऐसा एक हमको ऑप्शन देखने को मिला, अगर आपको याद हो तो। अगर पंचायत टाइम पीरियड से पहले भंग हो जाती है, टाइम पीरियड से पहले भंग हो जाती है, तब राज्य निर्वाचन आयोग, कौन? राज्य निर्वाचन आयोग।
राज्य निर्वाचन आयोग पंचायतों के चुनाव करवा लेगा छह माह के अंदर। आप छह माह को याद हो, कॉन्स्टिट्यूशन में अधिकतर चीजें छह माह के प्रोस्पेक्टिव से ही दी गई है। जैसे अगर कभी क्वेश्चन आता है कि संसद के दो सत्रों के बीच कितने समय से ज्यादा गैप नहीं होना चाहिए, छह माह। अध्यादेश कितनी अवधि तक लीगल रहता है, छह माह। अगर कोई संसद का सदस्य नहीं है और ऐसी कंडीशन में मंत्री बन जाता तो कितने माह के अंदर उसको संसद की सदस्यता लेनी पड़ेगी, छह माह, है ना। बहुत जगह छह माह का एक कॉमन फैक्टर हमको देखने को मिलता है। तो पंचायत के चुनाव से संबंधित भी यही प्रावधान, अगर पंचायत टाइम पीरियड से पहले भंग हो जाएगी तो राज्य निर्वाचन आयोग छह माह के अंदर पंचायतों के चुनाव कंडक्ट करवा लेगा। आंसर सी यहां पर सही हो जाएगा। ओके, आगे देखिए, अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत कितने स्तरीय ढांचे के स्थापना की सलाह दी है? यहां पर पूछा गया है कि अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज व्यवस्था के लिए कितने स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की बात की थी। तो देखिए, अशोक मेहता समिति को हमने पढ़ा था, अगर आपको याद हो तो। अशोक मेहता समिति जो कि 1977 में गठित हुई थी, इसने दो स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की बात की थी कि भारत में दो स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया जाना चाहिए। इन्होंने बोला था कि मंडल स्तर पर मंडल पंचायत का गठन किया जाए और उसके ऊपर जिला स्तर पर जिला परिषद का गठन किया जाना चाहिए। यहां पर उन्होंने Gram Panchayat की जगह मंडल पंचायत को प्राथमिकता दी थी। Gram Panchayat को हटाया, उन्होंने बोला मंडल पंचायत स्थापित करो। तो इस तरह दो स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था भारत में होनी चाहिए अगर स्थानीय स्वशासन को पावरफुली लागू करना है तो। ठीक है, तो अशोक मेहता कमेटी कब आई थी? 1977। पहले चीज ये भी इंपॉर्टेंट है। मंडल स्तर पर मंडल पंचायत और उसके ऊपर जिला स्तर पर जिला परिषद, तो यह दो स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश करती है कौन? अशोक मेहता समिति 1977। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी कंफ्यूजन भी होता है यहां पर। देखिए क्या पूछा गया है पता क्वेश्चन, कि अगर पंचायतों के चुनाव करवाना है तो निर्णय कौन करेगा? तो याद रखना, निर्णय राज्य सरकार के द्वारा किया जाता है। पंचायतों के चुनाव कौन कंडक्ट करवाता है? तो पंचायतों के चुनाव राज्य निर्वाचन या राज्य चुनाव आयुक्त आयोग करवाता है, याद रखना। लेकिन चुनाव कराने हेतु निर्णय लेने का अधिकार किसको? तो यह राज्य को। किसको? राज्य को, क्योंकि पंचायती राज राज्य सूची का विषय, इसीलिए राज्य सरकार पंचायतों के चुनाव कराने के लिए निर्णय लेने के लिए अधिकृत है। ओके, तो बिल्कुल भी कंफ्यूजन, कंफ्यूज मत होइएगा, यहां पर क्वेश्चन काफी पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट। चलिए आगे आते हैं। 2 अक्टूबर 1959 को भारत में पंचायती राज का शुभारंभ निम्नलिखित में से कहां पर किया गया था? याद करिए, सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था भारत के राजस्थान के नागौर से शुरू हुई थी। कहां से? नागौर से। कब? 2 अक्टूबर 1959 राजस्थान के नागौर से पहली बार पंचायती या पंचायत व्यवस्था को शुरू किया गया था, पंचायती राज को शुरू किया गया था। आंसर ए हो जाएगा। और इसके बाद लगभग सात दिन बाद 11 अक्टूबर 1959 को पंचायती राज व्यवस्था अपनाने वाला दूसरा राज्य बनता है आंध्र प्रदेश। यह भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है। पहला राज्य जिसने पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया था 2 अक्टूबर 1959 को राजस्थान के नागौर जिले से पंचायती राज शुरू हुआ था। सात दिन बाद सेकेंड राज्य पंचायती राज व्यवस्था अपनाने वाला 11 अक्टूबर 1959 को आंध्र प्रदेश हो जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का प्रस्ताव किसने किया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट और सबसे इंपॉर्टेंट समिति है यह समिति है बलवंत राय मेहता समिति। भारत में बलवंत राय मेहता कमेटी का गठन 1957 में किया गया था और इसने पहली बार लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के लिए स्थानीय स्वशासन को लागू करने की बात की थी, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की बात की थी। 1957 में इसका गठन किया गया था और इस समिति की रिपोर्ट के आधार पर ही भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज को अपनाया गया। इसे याद रखिएगा। किस कमेटी की सिफारिश पर? बलवंत राय मेहता कमेटी की सिफारिश पर। सबसे पहली कमेटी यही है पंचायती राज। आंसर ए हो जाता है। कितने स्तरीय पंचायती राज को इस कमेटी की सिफारिश पर अपनाया गया है? अभी हम बात करते हुए आ रहे हैं, त्रिस्तरीय पंचायती राज को अपनाया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य ने सबसे पहले पंचायती राज को अपनाया है? नागौर अभी पढ़ के आए हम, किस राज्य का है? राजस्थान। राजस्थान के नागौर जिले में है ना, 2 अक्टूबर 1959 को पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया था। तो राजस्थान एक ऐसा राज्य है जिसने सबसे पहली बार पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया गया। अभी मैंने आपको बताया कि कभी-कभी दूसरा राज्य भी पूछ लिया जाता है, तो दूसरा राज्य पूछते तो फिर कौन आता? आंध्र प्रदेश। कब? डेट भी याद रखिएगा, 11 अक्टूबर 1959, दूसरा राज्य पंचायती राज व्यवस्था को अपनाने वाला। पहला हो जाता है राजस्थान, दूसरा हो जाता है आंध्र प्रदेश। किस कमेटी की सिफारिश पर आया था? बलवंत राय मेहता, 1957। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का आशय है, मतलब डेमोक्रेटिकल डिसेंट्रलाइजेशन, इनमें से कौन है? तो आपको पता है जब ऊपर से शक्तियों को सत्ता के ऊपरी हिस्से से या ऊपरी सत्ता से शक्तियों को नीचे ट्रांसफर कर दिया जाता है तो वो है डिसेंट्रलाइजेशन। और डिसेंट्रलाइजेशन का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है लोकल गवर्नमेंट, स्थानीय स्वशासन। पंचायती राज ग्रामीण स्थानीय स्वशासन है और नगर पालिकाएं नगरीय स्थानीय स्वशासन है। दोनों ही डेमोक्रेटिकल डिसेंट्रलाइजेशन की बात करती है। आंसर डी यहां पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसके बाद निम्न में से कौन पंचायती राज से संबंधित रही है? शाह आयोग, नानावटी आयोग, बलवंत राय मेहता समिति या लिब्रहान आयोग? तो आप बहुत ही इजीली बता पाओगे कि बलवंत राय मेहता कमेटी पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। 1957 में इस कमेटी का गठन किया गया था। नेक्स्ट, चार स्तरीय पंचायती राज प्रणाली का सुझाव किसने दिया है? फोर स्टेज पंचायती राज व्यवस्था की बात करने वाली जो कमेटी थी वो पीवी के राय कमेटी थी, याद रखिएगा। तो सबसे पहले आंसर ले लेते, आंसर सी, पीवी के राय समिति पंचायती राज प्रणाली के फोर स्तरीय पंचायती राज का सुझाव देने वाली कमेटी थी। इसने कहा था नाइनटीन फिफ्टी, सॉरी, 1985 में इसका गठन किया गया था पीवी राव कमेटी का। इसने कहा था कि भैया चौथा स्तर भी लेके आओ, राज्य स्तर पर राज्य विकास परिषद का गठन किया जाना चाहिए, उसके बाद जिला स्तर पर, एक सेकंड रुकिएगा, इसके बाद जिला स्तर पर जिला परिषद का गठन किया जाना चाहिए, मंडल स्तर पर मंडल पंचायत का गठन किया जाना चाहिए और ग्राम स्तर पर ग्राम सभा का गठन किया जाना चाहिए। किसने कहा था? पीवी राव समिति ने 1985। इसका ये ऐसी कमेटी थी जिसने पहली बार पंचायतों में अनुसूचित जनजाति और महिलाओं के लिए आरक्षण की सिफारिश की थी। कौन थी ये? पीवी राव समिति 1985। तो ये चार स्तरीय समिति या चार स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश करने वाली कमेटी कौन थी? पीवी राव समिति 1985। ओके, आगे देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है आई थिंक ये, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकार को Gram Panchayat के गठन का निर्देश देता है? तो देखिए, जब भारतीय संविधान में तिहत्तर संविधान संशोधन नहीं किया गया था तो मूल संविधान में ऐसा आर्टिकल जो राज्य सरकार को Gram Panchayat के गठन की शक्ति देता है या निर्देश देता है वो था आर्टिकल 40। ये आता है डीपीएसपी में, directive principles of state policy भाग 4। भारतीय संविधान के भाग 4 में नीति निर्देशक तत्वों में आर्टिकल 40 राज्य को ये आदेश देता है या निर्देश देता है कि उसको स्थानीय स्वशासन को लागू करने के लिए गांव में गांव Gram Panchayat का गठन करना चाहिए। आंसर सी, आर्टिकल 40 में प्रावधान देखने को मिलता है। ओके, आई थिंक आपको सभी क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे, सभी MCQs बहुत ही सिंपल थे अगर आपने इसके थ्योरी सेक्शन को ध्यान से देखा होगा तो। इसीलिए अगर आपको क्वेश्चन में कहीं भी डाउट आ रहा है तो एक बार थ्योरी सेक्शन वाले वीडियो को, प्रीवियस वीडियो को जाकर जरूर देख लीजिएगा, तो आपके यहाँ के जितने भी क्वेश्चन हैं वो बहुत ही ईजिली आप डील कर पाओगे। आई होप सेशन अच्छा लगा होगा। अगेन अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।